नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। 28 जून 2023 के इकोनॉमिक टाइम्स के एनालिसिस में आपका स्वागत है। दोस्तों आज न्यूज़ है बट बहुत ज़्यादा न्यूज़ नहीं है, बट जितने न्यूज़ है उसे थोड़ा डिटेल में कॉन्सेप्ट वाइज से समझना है। और आज मैं आपको एक कॉन्सेप्ट भी समझाऊंगा। इकोनॉमिक टाइम्स में मैंने देखा है कि एक कॉलम भी आता है स्पेसिफिकली फाइनेंस से जो कॉन्सेप्ट समझाता है, तो मैं आज से सोच रहा हूँ उस कॉलम को भी थोड़ा टेकअप करूँगा ताकि आपका एक कॉन्सेप्ट समझ में आए न्यूज़ को पढ़ते पढ़ते। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। First news, desi mobile brands redial India number. <laughs> Actually news का जो हेडलाइन है काफ़ी कैची है, बट अगर आप न्यूज़ को देखोगे तो इसमें इन्होंने ये चीज़ बोला है कि जो इंडियन फ़ोन्स है, इंडियन फ़ोन के जो ब्रांड्स है, जैसे कि आपका माइक्रोमैक्स हो गया, कार्बन हो गया, लावा हो गया, उन सब के शेयर्स बढ़ते जा रहे हैं अभी लोअर सेगमेंट में अगर देखा जाए तो। अंडर एट थाउजेंड की बात कर रहा हूँ मैं। चाइनीज़ राइवल्स थोड़े कम होते जा रहे हैं, समहाउ चाइना का शेयर कम होते जा रहा है। इंडिया जो है वो, इंडियन जो है वो काफ़ी हद तक इंडियन ब्रांड्स को प्रेफर कर रहे हैं। इंडियन ब्रांड्स का अगर देखा जाए शेयर तो सिर्फ वन परसेंट है, और मार्च क्वार्टर की बात कर रहा हूँ मैं, और फोर्टी फाइव परसेंट था ये दो हज़ार तेरह चौदह में। तो काफ़ी हद तक ओप्पो, वीवो, ये सब जो सारे फ़ोन्स जो आए वो काफ़ी हद तक इस सेगमेंट को कैप्चर कर लिए। अब वापस से इंडियन जो है वो इंडियन ब्रांड को प्रेफर कर रहे हैं अब धीरे धीरे। नेक्स्ट न्यूज़ दोस्तों, bank treat with caution on fraud case settlements. Actually देखिए क्या न्यूज़ है कि बैंक्स वगैरह में ना अगर कोई नॉर्मल नो लोन का डिफ़ॉल्ट है तो चलो ठीक है, एक हद तक जो लोन का जो मैनेजर है या जो देख रहा है वो थोड़ा वे ऑफ कर सकता है। बट अगर कोई लोन विलफुल डिफ़ॉल्ट के लिए है तो वो प्रॉपर बोर्ड का अप्रूवल चाहिए होगा उस लोन के लिए। मतलब विलफुल डिफॉल्टर का है और वो लोन वन टाइम सेटलमेंट में कम प्राइस में जा रहा है। सपोज मान लीजिए एक लाख करोड़ का लोन है और वो जो बंदा है विलफुल डिफॉल्टर, एक एग्जांपल मान लीजिए कोई भी विजय माल्या है, और वो अब उस बैंक पे वन टाइम सेटलमेंट चाह रहा है, तो बैंक को अगर ऐसा करना है कि सत्तर हज़ार करोड़ में पूरे लोन को सेटल करना है तो बैंक को अब बोर्ड का अप्रूवल चाहिए होगा। तो बोर्ड का अप्रूवल चाहिए होगा। अब इसके लिए बैंक्स वगैरह थोड़े ना कॉशन में आ गए। बैंक्स वगैरह कह रहे हैं कि भाई अगर आप ऐसे बोर्ड का अप्रूवल दोगे तो वन टाइम सेटलमेंट तो काफ़ी लंबा प्रोसेस हो जाएगा, और भाई अगर हम आ, ऐसा अगर कर देते तो इससे क्या होगा कि भाई बोर्ड के ऊपर कल को विजिलेंस आके क्वेश्चन करेंगे भाई आपका और वो जो थर्ड पार्टी जो मतलब जो बॉरोवर है उसका कोई you know कोई कनेक्शन तो नहीं है, आपको उसने कुछ अंडर द टेबल दे तो नहीं दिया, इसलिए आपने वन टाइम सेटलमेंट के लिए अप्रूव कर दिया वगैरह वगैरह करके क्वेश्चंस उठ सकते हैं। तो इसलिए आरबीआई से जो ये बैंक्स वगैरह थोड़ा क्लैरिटी चाहते हैं कि भाई इस चीज़ में क्या कैसे कर सकते हैं हम लोग, सो that वही लेवल ऑफ सिक्योरिटी रहे बैंक्स के पास जो आईबीसी में है। अगर कोई ओटीएस के लिए जाते हैं, वन टाइम सेटलमेंट के लिए जाते हैं, तो जितना उनको प्रोटेक्शन मिलना चाहिए वो उतना ही मिलना चाहिए जितना एक आईबीसी के केस में मिलता है, एक बोरोअर के अगेंस्ट, ठीक है। तो ये एक न्यूज़ है। सो, आगे अगर थोड़ा डिटेल में पढ़े इस न्यूज़ को दोस्तों, तो इन्होंने ये चीज़ मेंशन किया है कि भाई एक बार अगर कोई अकाउंट ये विलफुल डिफ़ॉल्ट के कैटेगरी में आ गया है या कोई फ्रॉड के कैटेगरी में आ गया है तो sub committee of board approval करेगी, जैसे मैंने आपको बताया। बट इसमें क्लैरिटी नहीं है कि ये सब कमिटी क्या सारी लोन को अप्रूव कर देगी कि फिर कोई कोई लोन के लिए क्या फुल बोर्ड के पास जाना पड़ेगा, तो इस टाइप का कोई क्लैरिटी नहीं है। सेकंड चीज़ ये चीज़ है कि यूनियंस जो है इस चीज़ से काफ़ी अगेंस्ट में है कि भाई अगर आप ऐसे एक प्रोविजन लेके आओगे वन टाइम सेटलमेंट के लिए इन केस ऑफ फ्रॉड और in case of wilful default, तो उससे क्या जो ऑनेस्ट बोरोवर्स है उनके ऊपर एक खराब इंपैक्ट पड़ेगा कि भाई हम फिर क्यों पैसा दे रहे हैं, हम क्या बेवकूफ़ है कि जो हम पैसा दे रहे हैं। तो इस टाइप का है। अभी आरबीआई को थोड़ा सा और क्लैरिटी लेके आना पड़ेगा इस सर्कुलर को लेके, तब जाके ये थोड़ा और अच्छे से स्मूथली इंप्लीमेंट हो पाएगा। फिर दोस्तों एक छोटा सा न्यूज़ है बस आ, कि जुलाई थर्ड वीक से जो है बजट सॉरी मानसून सेशन चालू हो जाएगा। ये न्यूज़ को कवर करने का बस ये रीज़न था कि भाई आ, आपको ये चीज़ बताना था कि तीन सेशंस होते हैं हमारे पार्लियामेंट में, जिसे मैं शॉर्ट फॉर्म में बोलता हूँ B M W, that is budget session, monsoon session and winter session. Obviously इसी सीक्वेंस में होता है। तो अभी मानसून सेशन आने वाला है, जुलाई के सेवनटीन या ट्वेंटी तक स्टार्ट हो जाएगा। इसमें एक सबसे बिल जो इंपॉर्टेंट है दोस्तों वो देखने लायक होगा, जो एक ordinance that replaces the Supreme Court verdict कि भाई जो अपॉइंटमेंट है ब्यूरोक्रेट्स का वो कौन करेगा, आपकी गवर्नमेंट करेगी, मतलब जो दिल्ली गवर्नमेंट करेगी। बट सेंट्रल ने इस चीज़ का एक ऑर्डिनेंस ला के इस चीज़ को नलीफाई कर दिया था सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर को, और uh, उस ऑर्डिनेंस के तहत लेफ्टिनेंट गवर्नर जो है वो अपॉइंटमेंट करेगी। तो अब ये बिल को पास कराते टाइम में कितने ऑपोजिशन होते हैं, क्या गवर्नमेंट जस्टिफिकेशन देता है, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट बिल है। ऑब्वियसली बाकी भी बिल है, जैसे कि डिजिटल इंडिया के बारे में जो बिल है, डेटा प्रोटेक्शन के बारे में बिल है, हो सकता है वो भी डेटा टेबल हो सकता है। तो आने वाले टाइम में देखते हैं इस सेशन में क्या होता है, बट काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है दोस्तों। दोस्तों एक अगेन ये न्यूज़ पॉलिटिक्स से रिलेटेड है, बट मैं चाहता हूँ कि आप ये चीज़ के लिए पढ़ें कि जो इलेक्शन में जो कई सारे गवर्नमेंट जो प्रॉमिसेस कर देते हैं कि हम ये फ्री में बांटेंगे वो फ्री में बांटेंगे, तो उसके करीब ख़राब कंसिक्वेंसेस भी हो सकते हैं। अभी जैसे कर्नाटका में इलेक्शन में कांग्रेस की गवर्नमेंट ने कई सारी चीज़ें सब यू नो प्रॉमिस की थी, जैसे free bus ride for women, free electricity supplies to 200 units per month. फिर उसके बाद जो कि 100 यूनिट्स गवर्नमेंट कर रही है दिल्ली गवर्नमेंट, ये 200 यूनिट्स कर रहे हैं। आप सोचिए, 2000 rupees to women on uh, to women head of families and monthly stipend to unemployed graduates and diploma holders for and are the other four guarantees. तो इतने सारे गारंटीज करके बैठे हैं ये कर्नाटक की गवर्नमेंट, मतलब कांग्रेस की गवर्नमेंट जो आई है। अब क्या हो रहा है, सबसे पहला गारंटी में इनका थोड़ा सा अभी हालत ख़राब हो रहा है। हालत ख़राब दोस्तों मैं ये नहीं बोलूँगा बजट के कारण हो रहा है या पैसे के कारण हो रहा है, इनका हालत ख़राब हो रहा है कि इन्होंने जो राइस का जो इतना गारंटी कर दिया है कि हम 10 किलो राइस देंगे, 5 किलो आपको ऑलरेडी मिल रहा है और 5 किलो हम और एडिशनल देंगे, तो इसके कारण क्या हो रहा है दोस्तों, इनके पास प्रोडक्शन तो हो नहीं पाता है और ये और स्टेट से इंपोर्ट करते हैं। अब ये और स्टेट कोई देने के लिए तैयार नहीं है उनको, सेंटर भी और देने के लिए तैयार नहीं है उनको। भाई पैसा होने के बाद भी तो आपके पास एक, एक, वो होना चाहिए ना कि आप कैसे प्रोवाइड कराओगे लोगों को, बट ठीक है समहाउ वो चीज़ नहीं था। तो अब देखते हैं आने वाला टाइम हम कैसे करते, बट ये काफ़ी फ्रीबीज काफ़ी डिस्टर्ब करता है इलेक्शंस को। आपका इस चीज़ में क्या कहना है प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। नेक्स्ट न्यूज़ दोस्तों, India Inc exhibits viable debt servicing capacity despite higher borrowing cost. Actually देखिए ये न्यूज़ क्या है कि इंडियन कंपनीज जो है even if the borrowing cost are going so high they are able to service their debt. इसमें एक रेशियो का दोस्तों मेंशन किया हुआ है, that is ICR, interest coverage ratio. Interest coverage ratio क्या होता है कि आपका जो इंटरेस्ट के पहले का जो इनकम है, जिसे हम क्या बोलते हैं earning before interest and tax, ठीक है, तो जो इंटरेस्ट एंड टैक्स के ऊपर पहले का जो अर्निंग है डिवाइडेड बाय इंटरेस्ट एक्सपेंसेस, तो आपका इंटरेस्ट को कवर करने के लिए वो इनकम ही तो है ना। आप जो एबिट नहीं बोल रहा हूँ, एबिट देखिए दोस्तों आ, कैसे डिराइव होता है मैं आपको बता देता हूँ। ये income, sorry earning before interest and tax, आप सेल्स में से कॉस्ट ऑफ सेल्स माइनस किए, आपके पास आ गया ग्रॉस प्रॉफिट, ग्रॉस प्रॉफिट में से आप इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस माइनस करोगे, आपके पास आ जाएगा आ, मतलब आपके पास आ जाएगा ऑपरेटिंग इनकम। ऑपरेटिंग इनकम को कुछ हद तक हम यही बोलते हैं earnings before, before interest and tax. But इसमें आप ये चीज़ याद रखिएगा, जब आप इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस माइनस करते हो तो आप इंटरेस्ट माइनस नहीं करते हो, तो इंटरेस्ट और अगर आप नीचे से चलो तो क्या होगा आपका नेट प्रॉफिट, नेट प्रॉफिट में टैक्स ऐड करोगे तो क्या होगा profit before tax, profit before tax में जब आप इंटरेस्ट ऐड कर दोगे तो वो आ जाएगा आपका earnings before interest and tax. तो ये आ, मैं एक बस डिराइव कर रहा था आपके लिए, और दिस डिवाइडेड बाय आपका total interest is known as interest coverage ratio. अब इसका मतलब क्या होता है, सपोज कोई कंपनी का इंटरेस्ट कवरेज रेशियो हो गया 8, तो 8 का मतलब क्या हुआ दोस्तों, हर एक रुपया इंटरेस्ट के लिए कंपनी के पास 8 रुपया बचा है उसको पे करने के लिए, तो ऑब्वियसली बहुत अच्छा है, है ना। तो अभी जो इंटरेस्ट कवरेज रेशियो है इंडियन कंपनीज का 7.3 which is way beyond 1। देखिए आइडियली 1 तो होना ही चाहिए। आपका एक रुपये इंटरेस्ट पे करने के लिए आपका एक, एक रुपये का इंटरेस्ट के पहले का इनकम होना चाहिए, ठीक है। तो that is way beyond one, seven point three is way beyond 1। तो बस यही चीज़ है। बाकी तो देखिए अब ये जो पर्टिकुलर जो अभी के जो न्यूज़ है कि Indian companies are servicing the debt, ये कल को कुछ और भी हो जाए, बट आपको एक कॉन्सेप्ट समझ में आना चाहिए। उम्मीद है आपको कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। नेक्स्ट न्यूज़ दोस्तों, NSE scraps plan to shift the expiry of Bank Nifty to Friday. Actually देखिए क्या हुआ था, बीएसई अभी एक वो लेके आया था, डेरिवेटिव लेके आया था जिसका एक्सपायरी आपका फ्राइडे था।
और एनएसई ने, ने क्या किया कि भाई बीएसई पूरा मार्केट नहीं खा जाए फ्राइडे का, अ, एक्सपायरी डेट का ऑप्शंस का, तो एनएसई ने क्या किया, अपना बैंक निफ्टी जो कि इतना ट्रेडेड निफ्टी है वो शिफ्ट कर दिया उन्होंने फ्राइडे को। बट समहाउ एनएसई ने रियलाइज़ किया कि नहीं चलो ठीक है, हम इसे थर्सडे ही करेंगे क्योंकि ये हमारा पहले से चलते आ रहा है, तो अब उसे वापस से शिफ्ट करके थर्सडे कर दिया है। बस ये छोटा सा न्यूज़ है क्योंकि ये पहले भी न्यूज़ को कवर किया था, तो आज मैं आपको ये इसका अपडेट दे दिया मैंने। नेक्स्ट न्यूज़ दोस्तों, CAD shrinks to just two, uh, zero point two percent of GDP in March quarter as trade deficit narrows. देखिए कैड क्या होता है, current account deficit. Current account deficit का मतलब क्या हुआ, आपके कंट्री से जितना इंपोर्ट हो रहा है, मतलब कंट्री में जितना इंपोर्ट हो रहा है that is goods and services का वैल्यू लेस कंट्री से जितना एक्सपोर्ट हो रहा है। तो ऑब्वियसली इंडिया अगर देखा जाए तो, अ, एक डेफिसिट में ही चलता है, बट अभी ये डेफिसिट कम होकर 0.2% हो गया, that's a very very good thing. मतलब अगर थोड़ा और इंडिया अगर मेहनत करे तो इंडिया करंट अकाउंट सरप्लस में भी जा सकता है। That's a very good sign of becoming global supply chain leader. So, uh, coming back to the news, इसमें अगर आप देखोगे तो, uh, कई सारे इसमें कंपोनेंट्स होते हैं, uh, जैसे कि ट्रेड में गुड्स का होता है, फिर उसके बाद सर्विसेज का होता है, मतलब सर्विसेज का अलग कैटेगरी होता है ऐसा। तो अभी सिर्फ 0.2% है, और अगर ये गैप और नैरो हो जाता है या सरप्लस में चल जाता है तब इंडिया का इकोनॉमी भी और इंडिया के, अ, इन्वेस्टर्स के ऊपर, अ, को भी इंडिया के मार्केट पे काफ़ी अच्छा कॉन्फिडेंस आ जाएगा। ठीक है, चलिए तो ये दोस्तों कॉन्सेप्ट का टाइम हो गया। अब कॉन्सेप्ट मैं आपको बताता हूँ क्या ये कॉन्सेप्ट है एक्सपेंस रेशियो का। एक्सपेंस रेशियो क्या होता है कि किसी भी म्यूचुअल फंड का टोटल एक्सपेंसेस कितना हो रहा है उस म्यूचुअल फंड को चलाने में, and be it any expenses, her expenses का मिला के जो एक्सपेंस हो रहा है दैट इज एक्सपेंस रेशियो। जैसे कि मैं आपको बताता हूँ, sales, marketing, advertising, transaction cost, investment manager fees, custodian fees, registrar fees, audit fees, सब कुछ इंक्लूड करके टोटल आ गया एक्सपेंस रेशियो। मान लीजिए, और ये एक्सपेंस रेशियो हम कै-, कैसे कैलकुलेट करते हैं भाई, आपका जितना जो एक्सपेंस है डिवाइडेड बाय आपका फंड का एनएवी। एनएवी कैसे निकालोगे आप? एनएवी निकालोगे टोटल जो आपका जो, अ, फंड का जो एसेट है माइनस आपका जो एक्सपेंस है दैट इज एनएवी। तो ये हो गया आपका एन, अ, एक्सपेंस रेशियो, मतलब expense divided by total expense, जो अभी मैंने आपको इतने सारे कैटेगरीज बताए, divided by NAV minus expense, अ, जितना अभी आपका हुआ है। तो, अ, ये एक्सपेंस रेशियो ये चीज़ हो गया। हर अब आप जब भी कोई म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करो ना दोस्तों, उसका टोटल एक्सपेंस रेशियो ज़रूर चेक करिए। अगर ये बहुत ज़्यादा हाई है तो आपको फिर, अ, वो उस म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करने से पहले सोचना चाहिए कि भाई अगर ये म्यूचुअल फंड का रिटर्न 15% है और सपोज मान लीजिए उनका एक्सपेंस रेशियो अगर टोटल एक्सपेंस रेशियो अगर 5% है, तो भले वो 15% पहले बात तो पास्ट गारंटी नहीं होता फ्यूचर का, भले अगर वो 15% मीट कर भी जाए अपने पास्ट की तरह, लेकिन आपको रिटर्न कितना मिलेगा, सिर्फ 10% ही मिलेगा, क्योंकि 5% उनके, उनके एक्सपेंसेस में चल जाते हैं। अब सेबी ने एक नया गाइडलाइन लेके आया कि भाई एक तो ये एक्सपेंस रेशियो को लिमिट करेंगे कि भाई अलग अलग फंड का अलग अलग एक एक्सपेंस रेशियो नहीं रखेंगे, एक हर फंड का एक्सपेंस रेशियो करके लिमिट कर देंगे उसको कि भाई इतना एक्सपेंस रेशियो किसी भी फंड का एक्सीड नहीं होना चाहिए। सेकंड चीज़ ये कि जो सिक्योरिटीज ट्रांजैक्शन टैक्स है और जीएसटी है, सेबी ने ये चीज़ का भी प्रपोजल दिया कि भाई हम इसे भी एक्सपेंस रेशियो में इंक्लूड कर लेंगे। तो म्यूचुअल फंड ये सब इस इसलिए गुस्सा है कि भाई आप ये टैक्सेस का अमाउंट क्यों एक्सपेंस रेशियो में इंक्लूड करना चाहते हो? तो सेबी बोलते हैं भाई सिक्योरिटीज ट्रांजैक्शन टैक्स क्या हो गया, आपका एक टाइप का एक्सपेंसेस ही हो गया। आप जब बेच रहे हो सिक्योरिटीज में, जैसे आप ब्रोकरेज पे करते हो वैसे आप एस टी पे करते हो, तो आप उसको एक्सपेंस रेशियो में क्यों नहीं लोगे? तो ये एक आ, उनका व्यू पॉइंट है। तो काफ़ी म्यूचुअल फंड्स बोल रहे हैं कि भाई अगर आप ऐसे लिमिट कर दोगे तो फिर म्यूचुअल फंड्स काफ़ी इंटरेस्ट नहीं लेंगे, ऐसा वैसा करके आ, ये रेगुलेशन को थोड़ा अपोज कर रहे हैं। तो मेरा क्वेश्चन दोस्तों ये है कि अगर आपको कोई ऑप्शन दे कि आप डायरेक्ट फंड में इन्वेस्ट करो और आप कोई ऐसे फंड में इन्वेस्ट करो जिसमें आपको कोई ब्रोकरेज ब्रोकर का इन्वॉल्वमेंट रहे, तो आप कौन से फंड में इन्वेस्ट करोगे? डायरेक्ट फंड में क्या होता है, इन्वेस्टर्स म्यूचुअल इन्वेस्टर जो है म्यूचुअल फंड से डायरेक्ट फंड वो खरीदता है, मतलब यूनिट्स खरीदता है, तो उस पर कोई ब्रोकरेज का इन्वॉल्वमेंट नहीं है। और या तो ऐसा म्यूचुअल फंड में आप इन्वेस्ट करोगे जिसमें कई सारे ब्रोकर्स इन्वॉल्व है, तो आप किसमें इन्वेस्ट करोगे, टोटल क्यों आप इसमें इन्वेस्ट करोगे, टोटल एक्सपेंस रेशियो किसका ज़्यादा हाई रहेगा, किसका कम कम रहेगा? प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए, काफ़ी अच्छा लगेगा मुझे अगर आप इसके बारे में बताएंगे। तो क्वेश्चन समझ गए ना, क्वेश्चन सिर्फ इतना है मेरे को मेरा कि भाई अगर कोई फंड है जिसका डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट का पॉसिबल है विदाउट एनी ब्रोकरेज वर्सेस एक ऐसा फंड है जिसमें ब्रोकर्स भी इन्वॉल्व है, तो टोटल एक्सपेंस रेशियो किसका ज़्यादा रहेगा, और सेकंड आप एज एन इन्वेस्टर किसमें इन्वेस्ट करोगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट दोस्तों, Google move Supreme Court against NCLAT order. देखिए ये केस में एक्चुअली हुआ क्या, CCI ने पहले गूगल के खिलाफ एक रूलिंग दिया आ, कि भाई ऐसे ऐसे जो गूगल है वो काफ़ी अपने डोमिनेंट पोजीशन का फ़ायदा उठा रहा है मार्केट में, ये कर रहा है वो कर रहा है, तो CCI ने आ, उसके खिलाफ रूलिंग दिया। फिर उसके बाद NCLT ने उस रूलिंग को अपहेल्ड किया। अब NCLAT ने भी उस रूलिंग को अभी अपहेल्ड किया। गूगल अब अपील किया सुप्रीम कोर्ट में कि भाई 1400 करोड़ का उनके फाइन दे पे किया गया, टू बी एग्जैक्ट अगर देखा जाए तो 1337 करोड़ का ये फाइन इसलिए इम्पोज किया जा रहा है कि गूगल जो है अपने मार्केट के डोमिनेंट पोजीशन को मिसयूटिलाइज कर रहे हैं। छोटे छोटे प्लेयर्स को एंड्रॉयड सिस्टम में जो है उनका क्योंकि इतना डोमिनेंस है तो उनसे काफ़ी ज़्यादा फीस चार्ज कर रहे हैं, उनका लिस्टिंग के लिए उनका प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं। तो CCI के ऑर्डर में कई सारी चीज़ उनका एक इंस्ट्रक्शन था जो कि मैंने पहले भी कवर किया इस न्यूज़ को, तो कई सारे इंस्ट्रक्शंस थे CCI के ऑर्डर में। NCLT ने कुछ को फॉलो करने बोला, कुछ को फॉलो नहीं करने बोला। अब जो है nclat के पास मैटर गया था, nclat से फिर अब nclat भी क्योंकि एनसीएलटी का ऑर्डर को अपील किया तो अब जाके सुप्रीम कोर्ट देखते हैं क्या मैटर कुछ नहीं देगा सुनाता है। गूगल का कहना है कि भाई हमारा कोई ऐसा कोई डोमिनेंट पोजीशन है नहीं, हम कोई भी कोई ऐसा एंटी कंपेटिटिव बिहेवियर दिखा नहीं रहे मार्केट में, हमने हमेशा कंपटीशन को सपोर्ट किया है और कृपया ये फाइन को हटा दीजिए हमसे। नेक्स्ट इज दोस्तों CCEA not may not be needed for projects up to 2000 crore. Actually देखिए दोस्तों ये न्यूज़ क्या है कि CCEA का जो ऑर्डर है ना वो अब लगेगा नहीं, अगर CCEA का जो परमिशन है वो लगेगा नहीं कौन से प्रोजेक्ट्स के लिए, जो प्रोजेक्ट 2000 करोड़ तक का है। अभी इसका लिमिट कितना है, 1000 करोड़ का। अब इसे रिवाइज करके 2000 करोड़। CCEA का मतलब क्या हुआ दोस्तों, committee of economic affairs, cabinet committee of economic affairs, ठीक है। क्या होता है कि जब भी आप कोई प्रोजेक्ट का अप्रूवल लेते हो तो CCEA का, अगर आपका प्रोजेक्ट का थ्रेशोल्ड 1000 करोड़ से ऊपर है तो आपको CCEA का अप्रूवल चाहिए रहेगा। बट uh, कई सारे मिनिस्ट्री और कई सारे सेक्रेटरीज ने इस चीज़ को पोस्ट किया, बोला कि काफ़ी कम्बरसम हो जाता है ये प्रोसेस, बार बार छोटे मोटे प्रोजेक्ट के लिए भी अप्रूवल लेना पड़ता है, तो अब उन्होंने बढ़ा के इसे हज़ार से 2000 कर। प्रेजेंट सिचुएशन की बात करें तो 500 करोड़ तक का अगर कोई प्रोजेक्ट रहता है तो वो रेस्पेक्टिव मिनिस्ट्री क्लियर कर सकता है। अगर 500 करोड़ से ऊपर है और 1000 करोड़ तक है तो वो फाइनेंस मिनिस्टर अप्रूव कर सकता है, और अगर 500 और अगर 1000 करोड़ के ऊपर भी है तो वो CCEA अप्रूव करेगा। बट अभी इसी चीज़ को लिमिट को डबल कर दिया जा रहा है। देखिए दोस्तों ये चीज़ के कारण एक चीज़ ये भी होता है कि कई बार क्या होता है कि जब आप ये अप्रूवल वगैरह के साथ अगर आप वेट करते रहते हो ना तो कई बार कॉस्ट एस्केलेट हो जाता है। वो कॉस्ट एस्केलेट हो जाता है तो ऑब्वियसली प्रोविजन सारे कॉन्ट्रैक्ट में रहते हैं कि भाई अगर कॉस्ट कुछ हद से ज़्यादा अगर एस्केलेट हो गया तो फिर आप उस चीज़ को आ, मतलब कॉम्पेंसेट करोगे। तो गवर्नमेंट क्या करती है, जब भी कॉन्ट्रैक्ट करती है, जब फिर अप्रूवल के लिए जाता है तो जब तक कॉस्ट एस्केलेट हो जाता है तो जितना बजट रहता है गवर्नमेंट का उससे कई ज़्यादा ट्वेंटी थर्टी परसेंट तक का हाइक हो जाता है कॉस्ट में, तो गवर्नमेंट को इस चीज़ से लॉस होता है। तो अब क्या है, अगर मिनिस्ट्री के लेवल में या फाइनेंस मिनिस्ट्री के लेवल में अगर क्लियरेंसेज आ जाएंगे तो ऑब्वियसली प्रोजेक्ट्स जो है जल्दी एग्जीक्यूट होने लगेंगे। नेक्स्ट दोस्तों India wary of EU proposal on labour and green violations. देखिए EU जो है बैठे बैठे कुछ नहीं, अपने बस प्रोटेक्शनिस्ट मेंटालिटी को थोड़ा और सोफिस्टिकेटेड दिखाने के लिए वो लोग अलग अलग लॉज लेके आ रहे हैं। कभी कार्बन एडजस्टेड बॉर्डर टैक्स, फिर उसके बाद कभी अगर आप बोलो तो uh, अभी लेबर के बारे में इन्होंने लेके आ गए कि भाई जिस कंट्री से अगर आप इंपोर्ट कर रहे हो उस कंट्री में अगर लेबर लॉज वायलेटेड है तो हम उस पर टैक्स इम्पोज करेंगे, फिर वो एनवायरनमेंट में अगर कुछ प्रॉब्लम जा रहा है तो उस पर हम टैक्स इम्पोज करेंगे। तो एक्सपर्ट्स ये चीज़ बोल रहे हैं कि भाई EU जो है अपना कुछ नहीं, बस एक फिस्कल डेफिसिट जो अभी फॉर्म हो गया ना EU में, उसको कॉम्पनसेट करने के लिए सब चीज़ लेके आ रहे हैं। और उनका जो उनका खुद का प्रोडक्ट्स तो इतने कंपेटिटिव होते नहीं है इंडियन इंडियन जो एक्सपोर्टर्स के कंपैरिजन में, तो ये उस चीज़ को एडजस्ट करने के लिए, उस चीज़ को कॉम्पनसेट करने के लिए ये ये हरकतें कर रहे हैं। हालांकि पूरा हद तक सही नहीं है दोस्तों देखिए, बट हाँ EU जो है टाइम टू टाइम काफ़ी ये सब लॉज लेके आ रहे हैं ताकि इसका जो इम्पोर्ट हो रहा है इतने सारे कंट्रीज से, वो थोड़ा सा ईयू को भी थोड़ा फ़ायदा मिल जाए अगर वो इस टाइप के टैक्स इम्पोज कर देगा तो। और फिर एक नाम भी हो जाएगा कि आप भाई हम ग्रीन एनवायरनमेंट को प्रमोट कर रहे हैं, हम तो एनवायरनमेंट के लिए इतने कॉन्शियस है कि हमें गुड्स महंगा में मिल रहा है तो भी हम इसको लगा रहे हैं, हम ये कर रहे हैं क्लाइमेट चेंज के लिए वगैरह वगैरह। फिर नेक्स्ट दोस्तों लेंस और combination drugs vitamin minerals. Actually देखिए एल डी सी जिसे बोलते हैं, sorry F D C, fixed dose combination. इसमें क्या होता है कि एक पर्टिकुलर क्वांटिटी में विटामिन रहता है, पर्टिकुलर क्वांटिटी में मिनरल रहता है। तो इसको डॉक्टर्स काफ़ी ज़्यादा बोल रहे हैं, अभी रेकमेंड करना चालू कर दिए कि भाई आप इसे कंज्यूम करिए, आपका हेयर फॉल नहीं होगा, आप इसे कंज्यूम करिए, आपका स्किन ठीक हो जाएगा वगैरह वगैरह, ये सब चीज़ के लिए रिकमेंड कर रहे हैं। बट इसमें प्रॉब्लम क्या हो रहा है दोस्तों कि गवर्नमेंट ने ये चीज़ पाया है कि भाई एक तो ये ड्रग्स का कोई थेरेपेटिक फ़ायदे नहीं होते, सेकेंड चीज़ ये ड्रग्स कई बार हार्मफुल भी हो जाते हैं जो जो पेशेंट इसे ले रहे हैं। तो इस चीज़ के लिए फोर्टीन एफ डी सीज जो है वो बैन हो भी चुके हैं और अब जो है इसके जो इतने इरेशनल और अनसेफ यूज़ हो रहे हैं, इसके कारण गवर्नमेंट ये चीज़ बोल रही है कि भाई हम और भी इसे, इसके खिलाफ एक्शन लेके इन्हें बैन करेंगे। फिर 2017 में ये मैटर इनफैक्ट सुप्रीम कोर्ट के पास भी गया था। 2017 में मैटर जब ये सुप्रीम कोर्ट के पास गया था तो सुप्रीम कोर्ट ने डी टी ए बी को ये मैटर रेफर किया था। डी टी ए बी कौन? ड्रग टेक्निकल एडवाइजरी बोर्ड। उन्हें ये मैटर जब रेफर किया गया था तो उनके ऑब्जर्वेशन से एक कमेटी बना था और मतलब कमेटी को ऑब्जर्वेशन से ये चीज़ बोला गया कि ड्रग्स काफ़ी इरेशनल होते हैं, इनका कोई भी काम नहीं है। इनफैक्ट इनमें जो कॉम्पोजिशन होता है वो कई बार इतने ऊपर नीचे हो जाते हैं कि ये ड्रग्स इंटॉक्सिकेट भी कर सकता है आ, सामने वाले को, ठीक है। तो इसे बैन करने के लिए बोला था। तो आ, अब जो है ये चीज़ काफ़ी अभी लेंस में आ गया, मतलब काफ़ी अभी नज़र में आ गया गवर्नमेंट के, तो अब हो सकता है इसे पूरा इन टोटल बैन कर दिया जाए। फिर नेक्स्ट दोस्तों N P C I ask P P I to shut down co shut co branded U P I wallet deals. Actually देखिए हो क्या रहा है, देखिए पीपीआई क्या होता है। पीपीआई ये होता है कि एक, एक टाइप का ना, पीपीआई का पहले फुल फॉर्म देखिए, प्री पेमेंट इंस्ट्रूमेंट। अब प्री पेमेंट इंस्ट्रूमेंट क्या होता है, कई बार आपने देखा होगा कि आप वॉलेट में पैसा रख लेते हो, कई बार आप आ, कोई और फॉर्म में जैसे पैसा रख लेते हो, जैसे कि प्रीपेड कार्ड, क्या चीज़ के लिए, कोई, कोई भी गुड्स और सर्विसेज को परचेज करने के लिए, जैसे फाइनेंशियल सर्विसेज हो गया, रेमिटेंसेज हो गया, या फंड ट्रांसफर हो गया, अगर कोई फैमिली और फ्रेंड्स वगैरह को भी करना अगर आपको, तो इस फॉर्म में जब आप प्रीपेड जब कोई इंस्ट्रूमेंट रख लेते हो और उससे आप फंड ट्रांसफर करते हो, that is known as prepaid instrument. तो अब पेमेंट प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट्स जो है वो सिर्फ लाइसेंस होल्डर्स, जो पीपीआई के जो लाइसेंस होल्डर्स है उन्हें दिया जाता है। अब ये लाइसेंस होल्डर्स एक्चुअली कर क्या रहे हैं ना दोस्तों, ये अपना जो पीपीआई है इसे किसी और को दे दे रहे हैं कि भाई ठीक है भाई तू भी यूज़ कर ले। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको एग्जाम्पल के थ्रू समझाता हूँ।
ड्रीम इलेवन जो कि इसने खुद जो है पीपीआई के लिए अप्लाई किया था, उसे पीपीआई मिला नहीं। तो अब ये ऐप्स वगैरह क्या कर रहे हैं, किसी और का पीपीआई ले ले रहे और फिर ये बोल रहे कि भाई ये देखो हमारा ये यूपीआई का जो लिंक है इसमें आप कर दो, या ये एक प्रीपेड इंस्ट्रूमेंट है इसे आप खरीद लो, फिर आप इसे you know encash कर लेना हमारे गेम खेलते समय। तो ऐसा नहीं चलेगा। आपको अगर पीपीआई नहीं दिया गया था तो आप नहीं यूज़ कर सकते हो, और अगर आपको अगर पीपीआई दिया गया था तो सिर्फ अपने ब्रांड के साथ यूज़ कर सकते हो, आप किसी को लेट मतलब सबलेट नहीं कर सकते हो उसे। तो ये चीज़ के खिलाफ एनपीसीआई ने काफ़ी एक एक्शन लिया है और कई सारे ऐप्स हैं जिससे इसमें इम्पैक्ट पड़ेगा, जैसे कि जो फिनटेक कंपनीज रहते हैं, फिनटेक कंपनीज दोस्तों उनका खुद का पीपीआई कभी-कभी रहता नहीं है, तो क्या करते हैं किसी और से पीपीआई ले ले तो कहते हैं देखो ये हमारा यूपीआई, हमारा यूपीआई, तो वो उनका यूपीआई नहीं होता, वो किसी और से वो सबलिस्ट लेके या उनका किसी और का पीपीआई यूज़ करते हैं और वो कहते हैं कि वो हमारा है। तो ये चीज़ के लिए एनपीसीआई ने काफ़ी एक एक्शन लिया है। फिर एक नेक्स्ट न्यूज़ दोस्तों, finance ministry opt to simplify act first, industry awaits reforms. Actually देखिए इंश्योरेंस इंडस्ट्री में कई सारे रिफॉर्म्स अवेटेड है, जैसे कि एक अगर रिफॉर्म की मैं बात करूं तो कई सारे कई सारे जो इंश्योरेंस के जो एक्सपर्ट्स है वो लोग चाह रहे हैं कि भाई स्टिपुलेशन ऑफ मिनिमम कैपिटल हट जाए, फिर उसके बाद लाइसेंसिंग ऑफ इंटरमीडिएटरीज आ जाए, फिर उसके बाद uh, कई सारे प्रोविजंस ऑफ फ्लेक्सिबिलिटी और you know थोड़े रिलैक्सेशन चाहते हैं इंडस्ट्री, जैसे कि सॉल्वेंसी रिक्वायरमेंट में, मिनिमम सॉल्वेंसी रिक्वायरमेंट में। तो इससे क्या होगा कि आ, कई इंडस्ट्री जो है वो इंडस्ट्री मतलब एक्सपैंड करेगी। फिर एक एफडीआई का रिक्वायरमेंट, जिससे क्योंकि अभी एफडीआई आते जा रही है इंडस्ट्री में, तो 49% का भी लिमिट है, तो अब वो 49% से, क्योंकि 49% का लिमिट इन्होंने इसलिए किया है कि भाई आप 51% मतलब मेजॉरिटी शेयर होल्डर आप इंडियन को बना के चलिए, आप 49% तक एफडीआई कर सकते हो। बट अब गवर्नमेंट का ये चीज़ कहना है कि हाँ नहीं ठीक है, हम अपना ये लिमिट कोई बढ़ा सकते हैं। तो ये सब टाइप का इंश्योरेंस का जो रिफॉर्म्स है ये अवेटेड है, तो देखते हैं ये क्या इस पर रिफॉर्म्स आता है क्या नहीं आता है। तो that's it from my side दोस्तों, आज के न्यूज़ में इतना ही था। उम्मीद है आपको लेक्चर पसंद आ रहा होगा, तो लाइक ज़रूर करिए, कमेंट करके बताइए दोस्तों। अच्छा लग रहा है कि आ, समझ में आ रहा है मुझे कि मेरा जो क्राउड का फोकस है वो किस तरफ जा रहा है। आ, दो तीन लोगों ने कमेंट करके बताया है कि भाई उनका क्या प्रैक्टिस है और वो क्या चीज़ में इंगेज है। अगर आप भी इंटरेस्टेड है आ, आ, इस वीडियोज़ में तो प्लीज़ अपना शेयर करिए प्रोफेशन, ताकि मुझे काफ़ी अच्छा लगता है कि भाई एक तो क्राउड का बेस जानना एंड ऊपर से फिर जब मैं न्यूज़ पढ़ा रहा हूँ तो फोकस भी उस हिसाब से करूँगा। तो आपने देखा होगा कि भाई जीएसटी के फ्रॉड वगैरह केसेस में स्पेसिफिकली क्योंकि कंपनी स्पेसिफिक था तो मैं नहीं शायद लेता, बट हाँ अगर मुझे ये चीज़ पता चलेगा कि सीए वगैरह है जो कि अपने ऑडिट में ये चीज़ यूज़ कर सकते हैं या कोई सीएस है अगर कोई ऑडिट में यूज़ कर सकता है, तो मैं ज़रूर उस चीज़ को you know थोड़ा कवर करने की कोशिश करूँगा ताकि आप अपने ऑडिट के में अपना एक सब एग्जाम्पल कोट कर सको। So that's it from my side दोस्तों, have a nice day.